हलो फ्रेंट्स यह मेरा वीडियो है बिट कोईन में जो लोग इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनकी लिए एक अच्छी अपॉर्चुन्टी आने वाली है यह बिट कोईन का चार्ट है बिट कोईन वर्सेस यूस डॉलर तो इसमें यह विकली चार्ट है हमारा और इसमें हम यह कि अभी हमारा प्राइस करीपन 48,000 करीब चला 48,220 तो इसमें हम देख रहे हैं कि यह हमारा बिट कोईन केजी से मूव किया था और यहां से हमारा करेक्शन स्टार्ट हुआ था दुबारा जब यह बिट कोईन उसी प्राइस से पहुचा तो यहां से यह जिसको बोलते हैं ह अबल टैप में भी एक स्ट्रॉंग करेक्शन हो रहा है तो मेरा यह मानना है इसमें कि यह बिट कोईन जो इसमें करेक्ट हो रहा है यह थोड़ा सा यहां पे जब यह हावर करेगा और यहां पर रुके गा तो करीबन यह 48,000 से लेके 42,000 तक करीबन यहां पर अगर हॉल्ट कर गया तो वी कैन बाइब बिट कोईन फॉर इंविस्मेंट पर पर सो इट रीच अप तो मोर देन 80,000-90,000 डॉलर तो इसका मैं अनालिसिस करके इसमें आपको बताऊंगा कि कैसे यह कैसे मतलब क्या चांसे है कि आप अब आविल्टी है यह डाउन ट्रें में कैसे जा सकता है तो हम यहां शुरू करते हैं कि पहले मंतली चार्ट में हम चलते हैं मंतली चार्ट में हम चलते हैं यहां पर देखते हैं कि क्या हुआ था मंतली चार्ट में हमें यहां पर एक कंजेशन दिख रहा है यह कंजेशन दिख रहा है जो एक रेंज है यहां पर रेंज से उपर गया मार्केट, नीचे आया, उपर गया, नीचे आया और यहां से ब्रेक आउट दिया, तो हम स्टडी करते हैं कि इस रेंज में क्या हुआ था, क्या ऐसा सेटप बना था, क्या पैटन बना था, क्या पुलबैक्स हुए थे जिसके बाद यहां से लेके, यहां तक काफी, I think, 9 9,000, 10,000 से लेके 63,000, almost 7 times हमारा मार्केट गया, तो यह मंतली चार्ट है हमारा, हम यहां पर देख सकते हैं, मंतली चार्ट है, और यह हमारा यहां से, यहां से हमारा, ब्रेक डाउन हुआ था, इस पॉइंट से, ठीक है, यह हमारे बायर्स जिन्हों ने इसको पुश किया थ अपके डारेक्शन में, हम इस चीज को स्टडी करते हैं, वीकली चार्ट में, कि वीकली चार्ट में हुआ क्या था है, तो यह हमारा वीकली चार्ट आ गया, यह हम देखते हैं, इसमें क्या हुआ था, यह वीकली चार्ट में हमने एक सपोर्ट लाइन बनाई, और यह हमारा मार्केट जब Bitcoin उपर गया इसके बाद इस support line को piers किया उसके बाद यह pullback यहां पर start हुआ this is called first pullback जब भी market में दो pullback होते हैं तो market बहुत तेजी से rally करता है अगर up direction में है और नीचे की direction में जब दो pullback बनते हैं तो बहुत तेजी से market गरता है तो यह हमारा first pullback बन गया first pullback बनने के बाद यहां पर अभी भी चुकि market बहुत तेजी से गया था उपर तो जो हमें buyers थे उनको discounted price चाहिए थी उन्होंने लंबा time लिया इसमें यहां पर अपनी position को बनानी में और यह market हमारा pullback किया तो it was very definite that there will be second pullback so that all orders of buyers can be filled उसके बाद हमारा second pullback जब हुआ यहां पर lower low आप देखिए pullback में यह lower low lower high lower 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 higher और प्रोब देने के प्रोब देने के प्रोब देने के लिए यह बनते गया और जैसे यह higher high बना और उसके बाद higher low बना यहां पे तो यह हमारा first pullback हमारा complete हो गया अब दूसरा हमारा यह second pullback start हुआ lower low lower high lower low no lower high almost equal high और फिर यह completely जब market गया तो यह एक यहां पर हमें दिया एक प्रोब दिया और प्रोब देने के बाद यहां पर आके same equal height उसके बाद यह congestion congestion होने के बाद यहां पर हम market को buy कर सकते थे तो यहां पर हमारी एक shorty हो गई कि market यहां से breakout देगा और इसका stop loss हम यहां पर रख सकते थे इस low के नीचे या इस जो भी low है इसके नीचे हम stop loss रख सकते थे तो basically क्या हुआ यहां से market बहुत तेजी से rally किया इसको मैं एक बार फिर से बतायता हूं कि हमारी entry कहीं यहां पर बनती थी और with stop loss here some people will make this key जो है यह हमारा इस तरह से inclined हमारा support था जो अगर pattern के हिसाब से लोग देखते हैं तो यह हमारा pullback थे अब pullbacks के बाद यह पहला pullback second pullback आके यहां पर pullback तभी खतम होता है जब वहां पर pullback खतम होने के बाद कंजिशन फॉर्म होता है कुछ लोग इसको second दूसरे डंग से करते हैं कि यह हमारा एक विज़ पैटन मन गया यह market उपर गया यहां से यह फाइनली एक विज़ पैटन मन गया यहां पर breakout होके यह टेस्ट करने आया यहां पर तो वो लेते हैं यहां पर तो यह जब टेस्ट करने आता है तो लोग यहां पर ट्रेट डालते हैं लेकिन मेरा मानना है कि मतलब मार्केट जब कंजिशन में हो मार्केट जब पुल बैक कर रहा हो तो हम पहले ही उसको ट्रेट करने हमें पता तल जाए कि breakout होने की possibility कहा है राधर देन कि जब यह breakout अगर यह breakout यहां पर हुआ होता और यहां पर रुक के यहां से भाग गया होता तो हमें यह थोड़ी सी higher price पर खरीगना पता तो मेरे ख्याल से यह price थी ठीक है तो चुकि यह analysis करना भी असान इसलिए हो जाता क्योंकि मार्केट को हम hindsight में analyze कर रहे हैं बट मेरा यह मानना है कि यह market जब भी मार्केट जब भी इस तरह के pullback करता है तो market बहुत तेजी से breakout देता है यह first pullback and then second pullback और यहां से breakout देता है ठीक है यह हमारी support line हो गई यह हमारी piercing हो गई अब हम चलके देखते हैं कि यहां पर क्या हो रहा है exactly same चीज हो रहा है यह market इतनी rally करने के बाद यहां पर पूल बैक कर रहा है यहां पर most likely बहुत से जो buyers हैं जिन्होंने यहां पर buy कर रखा है वो अपना profit यहां पर book कर रहे हैं तो market में देखे पहला pullback शुरू हो गया पहला pullback lower low lower high lower low lower high and then no lower low और higher high फिर higher low higher high higher low higher तो यह हमारा pullback जाके यहां पर खतम हो गया जहां से market गिरा था अब यह second pullback हमारा start हो गया तो यह आया तो मैं यह expect कर रहा हूं कि अगर यह pullback हमारा चलता है इसी तरीके से तो हम यहां पर कहीं के यहां पर अगर यह market अभी lower low lower high बनाएगा फिर lower low lower high बनाएगा और जब लोग बोलते हैं कि यह market touch करेगा एक लाक डॉलर को तो हो सकता है वहां पर आप इस पर ध्यान दीजिए कि यह जो low है इसके नीचे भी आ सकता है इसके नीचे को कि second pullback इसके नीचे भी आ सकता है तो लोग क्या करेंगे कि इसके नीचे आने के बाद लोग जो है यहां पर selling start कर देंगे बट हमेशा याद रखिए कि second pullback can be lower than the low of first pullback तो ऐसा हो सकता कि यहां पर market आने के बाद higher high बना के और यहां stay कर जाए फिर हम यहां पर position ले सकते हैं further और उस case में क्या होगा कि market यहां पर support पर आएगा सॉरी resistance पर आएगा फिर यहां पहुचेगा तो पहली बार market में ने इतना प्रेस किया second time ने market ने इतना प्रेस किया और third time थोड़ा सा मार्केट जो है प्रेस करेगा यहां पर क्योंकि यहां पर अभी sellers सारे exhaust नहीं हुए है क्योंकि पहली बार sellers ने इस लेविल तक ले आए तो third time भी कुछ level पर लेके आएंगी और फिर finally यहां से market उपर जाएगा जिसको हम लोग क्या कहते हैं कि बाद में यह head and shoulder pattern मन गया और उसके बाद यह continuation head and shoulder pattern है तो बट हमें head and pattern से कोई लेना देना नहीं हमें तो pullback से लेना लेना कि हमारा pullback क्या हो रहा है अचा second second क्या है यह अगर market यहां पर नीचे इसको break कर दिया और यहां पर higher low बनानी की बजाए higher high और higher low बनानी की बजाए यह अगर further यहां पर consolidate हो कि इस break को तोड़ दिया market फिर नीचे चला गाएगा तो हमें तब तक watch करना पड़ेगा चुकि यह bitcoin है और यह बहुत long term में बहुत अच्छे uptrend में है तो इसके chances हमें कम लग रहे हैं बट यहां पर confuse ना हो आदमी क्योंकि normally क्या होता है कि लोग trade करते हैं कि लोग break हो गया तो इसलिए अब sell कर दें नहीं नहीं मार्केट यहां से नीचे आएगा हम वेट करेंगे इसके बाद क्या होता है अगर यहां प्याद करता है और फिर यहां पर सपोर्ट प्याद कर रुपता है तो वी केंगो फर लॉंग ठीक है और अगर मार्केट लोग बनाया यहां प्याद करना शुरू करता है इसका मतलब मार्केट नीचे जा सकता है इससे कंपेर मत करें यह थवासा मैं डायग्राम थवासा बना रहा हूं जबकि यह सारी चीजे इस प्राइस के ऊपर होने की प्राविल्टी है यह मेरा यह टेक है बिटकोईन पे कि जो प्लानिंग कर रहे हैं वो कैसे वेट करें अभी यह अभी वीकली एक कैंडल इसमें एक वीक है तो अगर इसको यहां पर होल्ड करना है गिये ख्याल से करीबन दस पंदरा कैंडल लगें इसमें तो 10-15 कैंडल कि मार्केट में हमें कैसे पोजिशन लेनी है तो ऐसा भी हो सकता है कि चुकि यह बिट को आयन है बट यह ऐसे करके सीधे ऐसे भाग जाए फिर यहां से तो डिपेंड करता है कि उसमें क्या सिच्विशन होगी अगर मार्केट यहां पर आया यह ट्रेस कर रहा है और यह एक दो दिन एक दो वी एक दो कैंडी बनी ऐसी फिर सीधे यहां के सीधे यहां पर इसको जो से लिंग को अगर यह खत्म करते हैं बायर्स उसके बाद एक दो कैंडी बन गई तो यह उसका ऊपर चलागा उपर मतलब जाने को बढ़ जाएगी डैट डिपेंट्स बैड और जिथना लंबा समगे चौंसरलिडिशन होगा जिथना लंबा उतने चंसे हमारे हैं कि मार्कित ओपर जा जा है इतना टाइम लेका है हमारे और इसको फिर हम जाके देखे मेरा heck चार्ट में एक रेंज बनेगा जिसे हम कहते हैं रेंज ब्रेक आउट हो गया जितना लंबा रेंज होगा उतना अच्छा ब्रेक आउट होगा लेट सी तो मेरा ये वीडियो था उन लोगों के लिए जो बिट कोईन में इंवस्मेंट करना चाहते हैं और जो वेट कर रहे हैं और इसमें प्राइज काफी डिसकाउंटर हो गई ये प्राइज करीब हमारे ख्याल से पहुंच गई थी शिस्टी एड थाउजन के करीब तो पर वाच रखें और बाकी तो इसमें जो प्राइज पैटन मनेगा मतलब ये अलग-अलग सपोर्ट एंड रिजिस्टेंस पर हो सकता है कि यहां पर मार्केट यहां पर स्टे करके यहीं पर हमारे तो यहां से एक अपॉर्चूंटी हमें यहां मिलेगी और दूसरा यहां प पर ट्राइ करेंगे और यही सेम चीज यहां पर हो यहीं जोसको मैने डिस्क्राइब किया रहा है सेम चीज बट खुल्ट थ्था इंकलांट सब रिस्टेंस लाइं पर तो तो सेम यहां पर पहला पुलबैक था सेकेंड पुलबैक जो गया है इस इस हैपनी जस नियर तो इस और यहां था तो हम यहां पर इस तरह का सेटप ढूड़ेंगे तो यह रहा हमारा बिटकोइन का और मैं भी वेट कर रहा हूं इस तरह का सेटप बन जा बढ़ चुकी इसमें अभी दो-तीन महीं लगेंगे तो बिसिकली इन्यच्पन के लिए ट्रेडिंग के लिए हम दिफरेंट टाइम फ्रेम में जाके करते हैं एक बार इसमें देख लेत नीचे आ रहा है तो हम बैसिकली लांग टम प्लानिंग कर रहे हैं कि हम वीखली में ही देखना प्रिफर करेंगे दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करिएगा ताकि मैं इसके आगे की भी एक महने बाद या जब भी मौका मिलेगा तो मैं अगला वीडियो बनाओंगा कि इसमें बिटकोईन कैसा कर रहा है और क्या पॉबिल्टी बढ़ रही क्या मार्केट प्राइस एक्षन चेंज हुआ है अगर चेंज हो गया है चुकि यह मेरा प्रडिक्शन आज से है अगले तीन महने में क्या होने पर क्या करना लेकिन कल को बिटकोईन में बनाओंगा कि इतनी हाई वोलाटिल्टी होती है कभी भी कुछ भी मार्केट बीटें राता है तो हो सकता है कि एक या दो वीक के बाद जो है सेट अप चेंज हो दाए पैटन चेंज हो दाए मार्केट कुछ और इंडिकेशन दे तो उस हिसाब से मैं अनलाइस करूंगा बॉक्स जिन्होंने यहाँपर बाई किया होगा अब यह प्राइज उपर तो गही और अगर प्रॉफिट नहीं भूक किया होगा तो यह प्राइज वापस यहाँपर पहुच गही है तो उनके लिए कोई बेनिफित नहीं हुआ तो बिसिकली जो जो सेकंड पूलबैक है त is more important because that creates a panic into the minds of traders so let's see so thank you guys all the best